हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। संथाली भाषा में गरजे सीएम हेमंत, युवाओं से किया आह्वान, राइस मिल खोले, हम करेंगे मदद, केंद्र पर भी जमकर बरसे। मुख्यमंत्री hemant soren ने मंगलवार को केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने करीब एक घंटा तक भाषण दिया। इस दौरान ज्यादातर बातें संथाली भाषा में कही। इस दौरान उन्होंने कहा है कि नोवा दिशोम रे अबुआ सरकार, दिल्ली रे उपुल बाहा सरकार। इसका मतलब है कि यहाँ हम सबकी सरकार है, जबकि दिल्ली में कमल फूल वाली सरकार है। वह हमारे साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। केंद्र की सरकार ने आवास देना बंद कर दिया है। अब हम अपने स्तर पर आपको आवास देने जा रहे हैं। पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया में शहीदों की स्मृति में आयोजित श्रद्धांजलि सभा सह परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि इस इलाके में धान की अच्छी खेती होती है, लेकिन राइस मिल नहीं होने के कारण सरकार जरूरत के हिसाब से धान नहीं खरीद पाती है। उन्होंने कहा कि यहाँ के युवा राइस मिल लगाएं। एक मिल लगाने पर करीब 10 करोड़ खर्च होता है। इसमें राज्य सरकार 4 करोड़ रुपए की मदद करेगी। उन्होंने कहा कि बैंक से लोन लेने पर अगर 10% ब्याज लगता है तो राज्य सरकार 4% ब्याज अपने स्तर से देगी, आपको सिर्फ 6% ब्याज देना होगा। उन्होंने कहा है कि पूर्व में इस इलाके में कई राइस मिल हुआ करते थे, लेकिन जो पूर्ववर्ती भाजपा सरकार की गलत नीतियों की वजह से सभी मिल बंद हो गए। अब इसके लिए युवाओं को आगे आना होगा। कार्यक्रम के दौरान ग्यारह लाख चौदह हजार लाभुकों के बीच सात सौ संतावन करोड़ की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। झारखंड में 3 दिनों तक खराब रहेगा मौसम, आईएमडी ने जारी किया भारी बारिश का अलर्ट। झारखंड में एक बार फिर जोरदार बारिश का दौर शुरू होने वाला है। मौसम विभाग की माने तो अगले 24 घंटे के भीतर झारखंड में मानसूनी सिस्टम एक्टिव हो जाएगा। इससे झारखंड के अधिकांश हिस्सों में झमाझम बारिश देखी जाएगी। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि झारखंड में अगले 3 से 4 दिनों तक मौसम खराब रहेगा। कुछ जगहों पर भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी भी जारी की गई है। इस दौरान तेज गति से हवाएं चलने का भी पूर्वानुमान है। मौसम विभाग की ओर से जारी ऑल इंडिया वेदर बुलेटिन में कहा गया है कि एक चक्रवाती संचरण बंगाल की खाड़ी के मध्य भागों पर मौजूद है। इसके प्रभाव से अगले 12 घंटे के दौरान उत्तर पश्चिमी और इससे सटे पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी पर एक कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। इसके दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश तट पर जो पश्चिम उत्तर उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने की संभावना है। यही नहीं, एक टर्फ रेखा दक्षिण पश्चिमी उत्तर प्रदेश पर बने चक्रवाती परिसंचरण से लेकर झारखंड तक बनी हुई है। उक्त जो है मौसमी परिस्थितियां झारखंड में जोरदार बारिश के लिए अनुकूल माहौल बना रही है। मौसम विभाग की माने तो झारखंड में 15 सितंबर तक मौसम खराब रहेगा। अगले 48 घंटे के दौरान रांची, बोकारो, गुमला और सिमडेगा में भारी बारिश हो सकती है। अन्य जिलों में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश का पूर्वानुमान है। 15 सितंबर को मध्य एवं पश्चिमी झारखंड के कुछ इलाकों में, जबकि 14 सितंबर को गुमला, रांची, सिमडेगा और लोहरदगा में जोरदार बारिश देखी जा सकती है। मौसम विभाग का कहना है कि झारखंड में 13 से 15 सितंबर के दौरान व्यापक रूप से हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। यही नहीं, कुछ जगहों पर आंधी तूफान और बिजली गिरने के साथ भारी बारिश भी हो सकती है, इसलिए लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह दी गई है। चाईबासा में नक्सलियों ने आईडी विस्फोट कर सुरक्षा बलों के सामग्री वाहन ट्रैक्टर को उड़ाया। इलाज के दौरान खलासी की मौत, चालक इलाजरत। कोल्हान जंगल में एक बार फिर से नक्सलियों का तांडव देखने को मिला है। जंगल में नक्सलियों द्वारा किए गए आईडी ब्लास्ट में दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों का सोनुआ के सरकारी अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें बेहतर इलाज के लिए चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल में इलाज के लिए भेज दिया गया। घायलों में चालक बबलू बोदरा की स्थिति गंभीर बताई जा रही है, तो वही खलासी लोबो गोप की इलाज के दौरान मौत हो गई है। घटना मंगलवार दोपहर 12 बजे की बताई जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक गोइलकेरा थाना क्षेत्र के कुइड़ा पंचायत की श्रीजंग कोच में सीआरपीएफ कैंप हाथी बुरू के लिए राशन ले जा रहे ट्रैक्टर को नक्सलियों ने घात लगाकर आईडी विस्फोट कर उड़ा दिया। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति ने किया प्रदर्शन, वेतन में कटौती एवं अन्य मांगों को लेकर पुराना विधानसभा के पास निकाली रैली। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा संचालित उत्कृष्ट विद्यालयों में आउटसोर्सिंग कंपनी के द्वारा दिए गए कर्मचारी के वेतन में लगातार कटौती एवं अन्य मांगों को लेकर झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति की ओर से मंगलवार को राजधानी रांची स्थित पुराना विधानसभा के पास एक रैली निकाली गई। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद कार्यालय तक लोगों ने शांतिपूर्ण तरीके से रैली निकालकर कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर रहे उत्कृष्ट विद्यालय में कार्यरत महिला कर्मचारी का कहना है कि हमारे वेतन को लेकर ज्वाइनिंग के समय अठारह हजार की बात की गई थी, लेकिन अठारह हजार वेतन अब तक नहीं मिल पाया है और लगातार हमारे वेतन में कटौती की जा रही है। वहीं इनके मांगों के समर्थन में आए छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की आउटसोर्सिंग कंपनी वहां कार्यरत कर्मचारियों के साथ अपनी मनमानी पर उतारू है। झारखंड सरकार को इस आउटसोर्सिंग कंपनी को अविलंब ब्लैक लिस्ट की जानी चाहिए एवं कार्यरत कर्मचारियों की नियुक्ति स्थायी की जाए। झारखंड में मिले डेंगू के 215 संदिग्ध मरीज, 31 में हुई पुष्टि। झारखंड में डेंगू के दस्तक से लोग सख्ते में ही। विभिन्न जिलों में डेंगू अपना पांव पसार रहा है। मंगलवार को राज्य भर में डेंगू के 215 संदिग्ध मरीज मिले हैं। इनमें 215 लोगों ने अपनी जांच कराई है, जिनमें 31 लोगों में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं पूर्वी सिंहभूम में डेंगू के सड़सठ संदिग्ध मरीज मिले हैं। जांच के बाद 14 मरीजों में डेंगू की पुष्टि हुई है। दुमका में छह संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी मरीजों ने डेंगू जांच के लिए अपना सैंपल दिया है। इनमें दो मरीजों में डेंगू की पुष्टि हुई है। सरायकेला में नौ और साहिबगंज में उनचालीस डेंगू के संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी ने अपनी जांच कराई है। साहिबगंज जिले के 11 मरीज डेंगू पॉजिटिव पाए गए हैं। रामगढ़ में डेंगू के छह संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी ने अपनी जांच कराई है। इनमें दो मरीजों में डेंगू की पुष्टि हुई है। हजारीबाग में दस, देवघर में सात, धनबाद में चौबीस संदिग्ध मरीजों ने जांच कराई है। एक मरीज में डेंगू की पुष्टि हुई है। गढ़वा में चार, कोडरमा में दस संदिग्ध मरीज मिले हैं।
एक मरीज में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं पलामू में नौ डेंगू के संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी मरीजों ने डेंगू जांच के लिए अपना सैंपल दिया है। फिलहाल रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। वहीं पश्चिमी सिंहभूम में डेंगू के चौबीस संदिग्ध मरीज मिले हैं। एक मरीज में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं राज्य भर में चिकनगुनिया के सत्रह संदिग्ध मरीज मिले हैं। सभी लोगों ने जांच के लिए अपना ब्लड सैंपल दिया है। फिलहाल रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। हजारीबाग में तेरह और गढ़वा में चार संदिग्ध मरीज चिकनगुनिया के मिले हैं। जब युवक की मौत पर रोते रोते जमीन पर गिर पड़े इरफान अंसारी। झारखंड के जामताड़ा में एक युवक की वज्रपात की चपेट में आने से मौत हो गई। मृतक का नाम संतोष महतो था। 26 वर्षीय संतोष की मौत की जानकारी मिलने पर स्थानीय विधायक इरफान अंसारी श्रद्धांजलि देने और परिजनों को ढाढ़स बांधने के लिए कोला डाबर पहुंचे। वहां परिजनों की चित्कार सुन इरफान अंसारी भी रो पड़े। इरफान अंसारी रोते रोते जमीन पर गिर पड़े। 26 वर्षीय संतोष महतो अपने पीछे वृद्ध पिता, पत्नी और चार बच्चों को छोड़ गया। वही घर में कमाने वाला अकेला सदस्य था। संतोष महतो की आकस्मिक मौत से परिवार पर आजीविका का संकट पैदा हो गया है। कांग्रेस विधायक ने परिवार को हर संभव मदद का भरोसा दिया है। विधायक ने कहा कि यह काफी दुखद घटना है, मैं मर्माहत हूं। इरफान अंसारी ने पीड़ित परिवार को तत्काल आर्थिक सहायता दी, अधिकारियों से बात किया और परिजनों को अविलंब मुआवजा देने का निर्देश दिया। परिवार को आवास सहित अन्य सरकारी योजनाओं से जोड़ने का भी निर्देश दिया। झारखंड में पहली बार विस्टाडोम कोच वाली ट्रेन रांची से गिरिडीह तक का होगा सफर। गिरिडीह के लोगों को मंगलवार को ट्रेन की बड़ी सौगात मिली है। गिरिडीह न्यू रेलवे स्टेशन से रांची स्टेशन के लिए इंटरसिटी ट्रेन का परिचालन शुरू हो गया। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने हरी झंडी दिखाकर इसकी शुरुआत की। मंत्री ने ट्रेन में सफर करते हुए सुनहरे अवसर को अपने कैमरे में भी कैद किया। रांची और गिरिडीह के बीच ट्रेन के परिचालन से लोगों में उत्साह का माहौल है। गिरिडीह के लोगों के लिए मंगलवार का दिन काफी यादगार और सुनहरा रहा। गिरिडीह न्यू रेलवे स्टेशन से रांची के लिए इंटरसिटी ट्रेन की शुरुआत केंद्र सरकार की ओर से की गई। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी, गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू, गांडे विधायक डॉक्टर सरफराज अहमद, जमुआ विधायक केदार हाजरा के अलावा धनबाद डीआरएम कमल किशोर सिन्हा व अन्य अधिकारियों ने ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर गिरिडीह से रांची के लिए रवाना किया। पहले दिन यह ट्रेन उद्घाटन स्पेशल ट्रेन के रूप में चली। इस दिन यह ट्रेन नियमित मार्ग की जगह परिवर्तित मार्ग बरकाकाना मोरी टाटी सिलवे होकर चली। आज 13 सितंबर से इसकी सेवा नियमित कर दी जाएगी। इस ट्रेन की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ट्रेन में विस्टाडोम कोच की भी व्यवस्था की गई है। झारखंड में पहली बार विस्टाडोम कोच वाली ट्रेन आई है। बता दें कि विस्टाडोम कोच पूरी तरह से पारदर्शी होता है और इसमें बैठकर लोग सफर के दौरान झारखंड की प्राकृतिक सौंदर्य का भी आनंद ले सकेंगे।
जेएमएम सुप्रीमो Shibu Soren को मिल सकती है आज अस्पताल से छुट्टी, किडनी और सांस की समस्या के चलते किया गया था भर्ती। झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रमुख Shibu Soren को आज बुधवार को अस्पताल से छुट्टी मिल सकती है। उन्हें शुक्रवार को दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल में भर्ती कराया गया था। डॉक्टरों का कहना है कि फिलहाल उनकी तबीयत स्थिर है और बुधवार को उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिल जाएगी। इससे पहले शुक्रवार को सांस में तकलीफ और रक्तचाप की समस्या के बाद उन्हें सर गंगाराम अस्पताल लाया गया था। मुख्यमंत्री hemant soren भी उनके साथ अस्पताल गए थे। अस्पताल से प्राप्त जानकारी के मुताबिक Shibu Soren को रक्तचाप, सांस लेने और किडनी की बीमारी है। झारखंड में थानों को प्रति माह मिलेंगे 10 से लेकर चालीस हजार रुपए, जाने क्यों। झारखंड में थानों को प्रति माह दस हजार से लेकर चालीस हजार रुपए तक की राशि मिलेगी। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी निर्देश के मुताबिक सामान्य कार्य निष्पादन के लिए यह राशि दी जाएगी। निर्देश के मुताबिक सूचना दाताओं को कागज उपलब्ध कराने, गिरफ्तार बंदी बस या ट्रेन से कहीं भेजने, भोजन, घटनास्थल पर फोटो लेने के लिए फोटोग्राफर की फीस और पोस्टमार्टम में आने वाले खर्चों के लिए यह राशि दी जाएगी। किस थाने को कितना पैसा मिलेगा, इसके लिए श्रेणियां निर्धारित की गई है। ए श्रेणी के थाने को प्रति माह बीस हजार रुपये दिए जाएंगे, बी श्रेणी के थानों को पंद्रह हजार रुपये प्रति माह मिलेंगे, सी श्रेणी के थानों में दस हजार रुपये मिलेंगे। वहीं ग्रामीण नक्सल ए श्रेणी के थानों को चालीस हजार रुपये, बी श्रेणी को तीस हजार रुपये मिलेंगे। गृह विभाग ने कहा है कि पैसों की निकासी और व्यय की जिम्मेदारी संबंधित जिले में पुलिस अधीक्षक करेंगे। भगवान की मूर्ति से मुकुट और कुंडल चोरी, सीसीटीवी में कैद हुई चोरी की पूरी घटना। 10 लाख के लड्डू गोपाल की मूर्ति भी गायब। पलामू के मेदिनीनगर में सत्यनारायण मंदिर में चोर ने भगवान पर चढ़े सारे गहनों से हाथ साफ कर लिया। इस दौरान सीसीटीवी में चोरी की यह पूरी घटना कैद हो गई। सीसीटीवी में दिख रहा है कि कैसे चोर एक एक कर भगवान के मुकुट और दूसरे बेशकीमती गहने निकाल रहा है। पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर में स्थित सत्यनारायण मंदिर की है ये घटना है। चोर जो है अष्टधातु की बनी भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल की मूर्ति भी अपने साथ ले गया। यह मूर्ति डेढ़ सौ साल पुरानी बताई जाती है। इसकी कीमत का अनुमान 10 लाख रुपए से अधिक है। चोरी की घटना कोयल नदी तट जो है शिवाला घाट पर स्थित श्री शिव मंदिर ट्रस्ट परिसर में निर्मित सत्यनारायण मंदिर में हुई। चोरी की पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है। अष्ट धातु से बनी लड्डू गोपाल की मूर्ति के अलावा भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का चांदी का मुकुट और कान का कुंडल गायब है। घटना को मंदिर खुलने के एक घंटे पहले सिर्फ एक चोर ने अंजाम दिया है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों में लगी कांग्रेस, लोकसभा प्रभारी और संयोजक हुए नियुक्त, विधायक से लेकर सांसद तक को मिली जिम्मेदारी। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर प्रदेश कांग्रेस तैयारियों में जुट गया है। 14 लोकसभा में जीत हासिल करने के लिए लोकसभा प्रभारी और संयोजकों की नियुक्ति कर दी गई है। इसकी घोषणा प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कर दी है।
जीत दर्ज करने के लिए कांग्रेस के विधायकों से लेकर सांसद तक को ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव और झारखंड प्रभारी अविनाश पांडे के अनुमोदन के बाद इस सूची को जारी किया गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि लोकतंत्र एवं संविधान की मर्यादा की मजबूती कांग्रेस एवं इंडिया गठबंधन को करना है। सभी लोग एकजुट होकर महँगाई, बेरोजगारी एवं नफरत से लोगों को निजात दिलाने के लिए हम सब संकल्पित हैं। ऐसे में आने वाले लोकसभा चुनाव को मजबूती से लड़ने की आवश्यकता है। इसको ध्यान में रखते हुए राज्य के प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष एवं मंत्री, विधायक, सांसद एवं कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं को लोकसभा वार ज़िम्मेदारी सौंपी गई है, जो लोकसभा क्षेत्रवार स्थानीय एवं जो है प्रमुख मुद्दों को प्रमुखता प्रदान करते हुए झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी को प्रतिवेदन देने का काम करेंगी। गिरिडीह में 11 सर्किल इंस्पेक्टरों का हुआ तबादला। मनोज कुमार को डुमरी अंचल और ममता कुमारी बनी अनुसंधान विंग की इंस्पेक्टर। Dungri upchunav के कारण ट्रांसफ़र होकर आए दर्जन भर सर्किल इंस्पेक्टरों में से 11 की पोस्टिंग मंगलवार को एसपी दीपक कुमार शर्मा ने कर दिया। पोस्टिंग के लिए प्रतीक्षारत ममता कुमारी को अनुसंधान विंग का प्रभारी बनाया गया है, जबकि शहरी क्षेत्र में अब यातायात प्रभारी अनूप बीपी क्रिकेटा बनाए गए हैं। साइबर थाने के इंस्पेक्टर वीरेंद्र टोप्पो को गांवा अंचल का सर्किल इंस्पेक्टर बनाया गया है, जबकि गांवा अंचल के इंस्पेक्टर प्रमोद कुमार सिंह को जमुआ सर्किल इंस्पेक्टर बनाया गया है। प्रतीक्षारत अजय कुमार को साइबर थाना प्रभारी बनाया गया है। भिखारी राम को अभियोजन कोषांग का प्रभारी बनाया गया है, तो वही रामाकांत तिवारी सरिया सर्किल के इंस्पेक्टर बनाए गए हैं। रविंद्र सिंह को पचम्बा सर्किल का इंस्पेक्टर और कमाल खान को गांडे अंचल का सर्किल इंस्पेक्टर बनाया गया है। राजेश रंजन अब बेंगाबाद सर्किल इंस्पेक्टर का दायित्व संभालेंगे, जबकि मनोज कुमार को डुमरी सर्किल इंस्पेक्टर के रूप में पदस्थापित किया गया है। चौपारण की दनुआ घाटी में चलती ट्रक में लगी आग। चौपारण एनएच टू स्थित दनुआ घाटी में मंगलवार को इंदौर से कोलकाता जा रहे एक ट्रक में आग लग गई। चलती ट्रक में आग लगने से ड्राइवर और खलासी कूदकर अपनी जान बचाई। वही ट्रक सड़क पर जलती रही। जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और आग बुझाने में जुट गई। काफी मशक्कत के बाद जो है आग पर काबू पाया गया। ट्रक चालक के मुताबिक चलती ट्रक में शॉर्ट सर्किट से आग लगी। संकल्प यात्रा, बाबूलाल मरांडी ने hemant soren सरकार पर साधा निशाना, बोले 2024 के चुनाव में बीजेपी को जिताएँ। झारखंड की hemant soren सरकार में लूट, खसोट, चोरी, डकैती और हत्याएँ बेधड़क हो रही है। बहू बेटियाँ सुरक्षित नहीं हैं, अपराधी बेखौफ घूम रहे हैं, जनता डरी हुई है। ये बातें पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कही। बाबूलाल मरांडी संकल्प यात्रा कार्यक्रम के तहत मंगलवार को चतरा जिले के सिमरिया पहुँचे और विधानसभा स्तरीय जनसभा को संबोधित कर रहे थे। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सीओ बीडीओ से जनता पूछती है तो ऊपर देने की बात कहकर पल्ला झाड़ लेते हैं। उन्होंने कहा कि इस सरकार में बिना पैसे का काम नहीं होता, चाहे वह ट्रांसफर पोस्टिंग की बात हो, गरीब जनता का पैसा लूटा जा रहा है। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचारियों को जेल की सलाखों में भेजना है, गैर मजरूआ जमीन का मुआवजा किसानों को नहीं दिया जा रहा है, जबकि केंद्र सरकार कोल्ड फील्ड में इस जमीन का अपना पैसा मुआवजा के तहत लोगों को दे रही है।
हेडमास्टर चुरा रहे थे मिड डे मील का चावल, बच्चों ने 60 बोरी के साथ पकड़ा। साहिबगंज के एक सरकारी स्कूल के प्रभारी प्रिंसिपल द्वारा मिड डे मील का चावल चुराने का मामला सामने आया है। इसका खुलासा बच्चों ने ही किया। छात्रों ने प्रिंसिपल को 60 बोरी चावल के साथ पकड़ा है। दरअसल प्रभारी प्रिंसिपल संजीव सिंह 60 बोरी चावल चुरा कर ले जा रहे थे। वह चावल की बोरियों को वाहन में लोड करने ही वाले थे, तभी टीचर, बच्चे और ग्रामीणों ने उनको रंगे हाथ पकड़ लिया। मामला तालझारी प्रखंड क्षेत्र के वृंदावन पंचायत के अनुसूचित जनजाति आवासीय उच्च विद्यालय वृंदावन का है, जहां हेडमास्टर पर स्कूल से चावल चोरी करने का आरोप लगा है। इस मामले में आगे की कार्रवाई की जा रही है। वाहन को जब्त कर प्रखंड कार्यालय लाया गया है। बच्चों ने बीडीओ के एक आवेदन पत्र देकर हेडमास्टर को सस्पेंड करने की मांग की है, जिसके बाद उनको निलंबित कर दिया गया है। आदिवासी युवक को पहनाई जूते की माला, आरोपी को जेल। मामूली विवाद में ग्राम प्रधान ने दिया था तुगलकी फरमान, समाज से बाहर करने की धमकी। लातेहार जिले के हेरंज थाना क्षेत्र में एक आदिवासी युवक को चप्पल जूता का माला पहनाकर पूरे गांव में घुमाए जाने के मामले में एसपी अंजनी अंजन के निर्देश पर हेरंज थाना ने त्वरित कार्रवाई करते हुए मंगलवार को ग्राम प्रधान, उसके पुत्र समेत चार लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। गिरफ्तार लोगों में ग्राम प्रधान नासिर अंसारी, पिता स्वर्गीय दुखन अंसारी, ग्राम प्रधान के पुत्र बाबर अंसारी, पूर्व पारा शिक्षक बृजमोहन भुइयां, पिता स्वर्गीय प्रभु भुइयां व विनोद सिंह उर्फ विनोद पहन, पिता रामदेव सिंह शामिल हैं, जबकि घटना में शामिल रामपति भुइयां, पिता स्वर्गीय प्रभु भुइयां समेत अन्य पांच आरोपी गिरफ्त से बाहर हैं, जिसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी अभियान चलाया जा रहा है। रामगढ़ के बरकाकाना स्टेशन पर new Giridih Ranchi express intercity train का लोगों ने किया स्वागत। सांसद जयंत सिन्हा और विधायक अंबा प्रसाद ने किया रवाना। गिरिडीह से चलकर बरकाकाना रेलवे स्टेशन पहुंची Vistadome coach. Barkakana railway station Vistadome coach में सवार होकर हजारीबाग से बरकाकाना रेलवे स्टेशन पहुंचे हजारीबाग सांसद जयंत सिन्हा। विस्टाडोम कोच से उतरने के बाद हजारीबाग सांसद जयंत सिन्हा और बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद ने हरी झंडी दिखाकर विस्टाडोम कोच को रांची के लिए रवाना किया। सांसद और विधायक के पहुंचते ही रेलवे स्टेशन में भारत माता की जय का उद्घोष होना शुरू हो गया। इंटरसिटी एक्सप्रेस में ही एक बोगी विस्टाडोम कोच लगाया गया है, जो गिरिडीह से चलकर रांची तक जाएगी। आदिवासी युवती से सामूहिक दुष्कर्म, जंगल में पुलिस ने की छापेमारी, पांच में से चार नाबालिग बच्चियां मिली, दो ने लगाए दुष्कर्म के आरोप। सिमडेगा जिले के सदर थाना क्षेत्र में पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर खमहन भदरा जंगल में छापेमारी की। पुलिस को सूचना मिली थी कि इस इलाके में कुछ लड़के लड़कियों को देखा गया है। रात के 10 बजे तक लोग इस इलाके में थे। पुलिस ने इस इलाके से पांच बच्चियों को अपने संरक्षण में लिया है। इन पांच बच्चियों में से दो ने अपने साथ सामूहिक दुष्कर्म की बात कही है। बताया जा रहा है कि इन पांच बच्चियों में से चार नाबालिग हैं। पुलिस ने पांच लड़कियों को मेडिकल जांच के लिए भेज दिया है और उन्हें वहां मौजूद होने का कारण पूछ रही है। लड़कियों ने अब तक इस सवाल का संतोषजनक जवाब नहीं दिया है। पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है। सदर थाना प्रभारी जय गोविंद गुप्ता ने बताया कि संरक्षण में ली गई पांच बच्चियों में से दो ने अपने साथ सामूहिक दुष्कर्म की बात कही है। तीन अन्य जो है नाबालिग किशोरियों का बयान संदेहास्पद है, जिसकी पुष्टि की जा रही है। बालिग पीड़ित युवती के लिखित आवेदन पर चार आरोपियों पर मामला दर्ज किया गया है। आरोपियों में तीन नाबालिग हैं और एक बालिग है। यूं ही नहीं कर सकेंगे इंटरनेट बंद, आदेश को सार्वजनिक करेगी सरकार, हाईकोर्ट का निर्देश। आजकल किसी भी तरह का तनाव या हिंसा होने पर सबसे पहले इंटरनेट सेवा बंद कर दी जाती है। कई मायनों में यह अच्छा होता है तो कई बार इस वजह से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन अब सरकार अचानक से इंटरनेट सेवा नहीं बंद कर सकेगी। इसके लिए पहले आधिकारिक आदेश सार्वजनिक करना होगा। इंटरनेट सेवा बंद करने से पहले उस आदेश को सरकार को संबंधित अधिकारी के हस्ताक्षर के साथ सरकार की वेबसाइट और अन्य माध्यमों में प्रकाशित करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने इसे लेकर जो निर्देश जारी किया है, हाईकोर्ट ने भी उसका पालन करने का निर्देश दिया है। मालूम हो कि झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने इस मामले पर सुनवाई की और याचिका निष्पादित कर दिया। कोर्ट ने भी यह कहा है कि अब तक जितने भी इंटरनेट सेवा बंद करने का आदेश जारी किया गया है, उसे सरकार की वेबसाइट पर जारी किए जाएं। रामगढ़ में श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने गारमेंट्स फैक्ट्री का किया उद्घाटन। कहा, राज्य के युवाओं को रोजगार से जोड़ना सरकार की प्राथमिकता। मंगलवार को प्रखंड कार्यालय रामगढ़ के समीप डीएमएफटी के तहत संचालित गारमेंट्स फैक्ट्री परियोजना का उद्घाटन माननीय मंत्री श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग झारखंड सरकार श्री सत्यानंद भोक्ता के द्वारा किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलित कर की गई। इस दौरान मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने इस प्रयास की सराहना करते हुए कहा है कि राज्य के सभी युवाओं एवं युवतियों को रोजगार से जोड़ना ही सरकार की प्राथमिकता है, जिसके लिए सरकार कई जो है योजनाएं चलाकर युवाओं एवं युवाओं को रोजगार के साधन उपलब्ध कराए जा रहे हैं। साथ ही श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग द्वारा युवा एवं जो युवतियों को प्रशिक्षण प्रशिक्षित करते हुए उन्हें रोजगार से जोड़ा जा रहा है तथा उन्हें प्रवासी होने से रोका जा रहा है। उदय रजक बने धनबाद के अनुमंडल पदाधिकारी। झारखंड प्रशासनिक सेवा के 11 अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग। झारखंड सरकार ने झारखंड प्रशासनिक सेवा के 11 अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। इसके तहत कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के अपर सचिव विधान चंद्र चौधरी का तबादला करते हुए भवन निर्माण विभाग का अपर सचिव बनाया गया है। वहीं देवघर के कार्यपालक दंडाधिकारी उदय रजक को धनबाद का अनुमंडल पदाधिकारी बनाया गया है। ग्यारह अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राज्य भाषा विभाग ने अधिसूचना जारी की है। साथ ही बताया गया है कि वैसे पदाधिकारी जिनके स्थान पर किसी अन्य का पदस्थापन हो गया है एवं उनका पदस्थापन कहीं नहीं किया गया है, वैसे पदाधिकारी कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राज्य भाषा विभाग में योगदान देंगे।